आपका मेरी YouTube चैनल आपका हेल्फ गुरू में स्वागत है। दोस्तो अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब कर दीजे ताकि ऐसे ही हेल्फ रेटर वीडियो आपको मिलते रहें regularly free of cost तो फिर शुरू करते हैं सुजोग यह दोनों हमारे हाथ है और यह दोनों हमारे पेर है यह हमारा थापे का जोइंट है यह नी जोइंट है और यह एंकल जोइंट है अभी नी और एंकल के बीच का एरिया हमारे काफ याने के लेक का एरिया दर साता है तो यह हो गया यह हमारे left लेक का एरिया है और यह हमारे right लेक का एरिया है तो अगर आपको सिर्फ काफ याने के पीडिया में दर्द हो रहा है तो इस तरीके से आप फिंगर की अंदर के साइड के एरिया को आप एक्यूप्रेशर दोगे तो भी आपको काफ पेम में राहत मिलेगी तो इस तरीके से 2-5 मीड के लिए फिंगर के अंदर के एरिया को आपको एक्यूप्रेशर देना है दोनों फिंगर में एक्यूप्रेशर देना है अगर दोनों लेक में आपको दर्द है अभी हम सुजोग सिर्फ थेरापी के बारे में बात करने वाले तो यहाँ पर हम मेथी के दाने यूज़ करने वाले मेथी समय काफ बेन में फायदा देगी अगर आपको पूरे लेग में दढ़ हो रहा है तो मेथी के दाने पूरी टेप पर लगा दीजे वन इंच की पेपर टेप पर पूरी पेपर टेप पर लगा दीजे और पूरी फिंगर पर लगा दीजे पूरे गोल आकर एरिया पर लगा अगर सिर्फ कोई एक पेर में दर्ध हो रहा है तो आप उस तरीके से आफ लेफ्ट शिंगर पर इस तरीके से पूरी पेपर पर मेथी के दाने चिपका कर लेफ फिंगर पर उनको लगा दीजिए ताकि आपको लेफ्ट काफ में दर्द हो तो उनमें फाइदा मिल पाए इसी तरीके से अगर राइट में आपको दर्द हो रहा है तो राइट फिंगर पर आप मेथी के दाने चिपका सकते हो तो दोस्तों यह हो गई सुजोक सीड थेरापी यहाँ पर हम सुजोक रिंग से भी इनको एक्यूपरिसर दे सकते हैं यहाँ पर जो लेग याने के काफ का एरिया है वहाँ पर यह रिंग को आप 2-5 मेथ के लिए गुमाये ताकि उनने भी आपको फायदा मिल पाए तो यह हो गई सुजोक सीड थेरापी सुजोक थेरापी फोर काफ पेन और लेग पेन तो अगर आपको मेरी इंफोर्मिशन अच्छी लगे तो इनको अपने फ्रेंज और रिलिटिस के साथ सेर जरू करिए ताकि उनको भी फायदा मिल पाए लाइक और कमेंट देजिए कि मुझे फिडबेक दीजिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए तो फिर मिलते एक नए वीडियो नए हिल टिप्स के साथ थेंक्यू फोर वाचिंग